हलो दूस्तो मेरा नाम है मुहमद कैसर और आप देख रहा है स्टाड़ी चैनल बात करेंगे इस वीडियो में हम लोग यूपिट्री पलसी से लेटिस्ट अपडेट की क्या नोटिसन जारी हुई हैं लेक पास सम्बंदित बहुत ही महत्पूर इंफॉर्मेशन है वो आपको इसवाग जानकारी दीजाएगी साहत बात करेंगे इस अने वाले रिजल्ट की नहीं भरतियों की और सारे बंदे से पहले एक और चरुरी सूचना आज हम बात करेंगे राजस लेकपाल के इस बेस्ट बुक के बारे में जो चक्सू प्रकाशिन के तरब से आता है संपूर पाटिकरम इस पुस्तक में है जिसमें आप हिंदी गड़ी सामान ग्यान ग्राम समाज इंविकास और करेंट अफेर सब कुछ पढ़ सकते हैं कंप्यूटर ग्यान सहीत इस बुस्तक को तयार किया गया है यह पर ट्रिपल सी के लेटेस पैटर्न कैदार पर यह किताब है इसमें 200 पेपर और 2000 से ज्यादा प्रस्नों के हल व्याख्या सहीत दिया गया है इस बुक में आपको पूरा सलबस देखने को मिल जाएगा पूरा गई है यदि आपको यह किताबा खरिदनी है ओफलाइन मार्केट से तो वहां से आप इसे इजिली ले सकते हैं और यदि आप इसे ओनलाइन खरिदना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है सबसे पहले बात करते हैं यह उतरग परदेश अधिनस जारी हुआ है 26 मैं दिरशाम को यह प्रिटर बलसी ने इसका रिजर्ट जारी कर दिया था और अब इसके लिए डॉकुमेंट वरिफिकेशन होना है 9212 बतों के लिए भरती आई थी 17713 अभरती इस रिजर्ट में सफल हुए हैं और अब इनका डीवी कराया जाएगा इस भ भरती को यहां पर कॉलिफाई किया गया है चूकि इसके डीवी में बहुत सारे भरती जट भी जाते हैं इसी वएसे यह फैसला लिया गया है बात करते हैं दोस्तों लेकपाल की अब यूपर ट्रिपल सी लेकपाल भरती की तैयरियों में लगने वाला है बात करें दोस्तों इसके एडमिट कार्ड की तो एडमिट कार्ड यसका जल जारी होने वाला है 13 जून के आज पास यसके पहले ही लेकपाल का एडमिट कार्ड आ जाएगा परिक्षा में अब कोई भी समस्या नहीं है 19 जून 2022 को राजस लेकपाल की मुखे परिक्षा होनी है ये बिलकुल तैं हो चुका है कल ही दोस्तों कट आफ वाला जो मामला था इलहाबाद हाई कोट में वो याची का खारिज हो गई अब भेरतों ने मांग की कि एक फिक्ट कट आफ होना चाहिए लेकिन कोट ने इस याची को खारिज कर दिया और ये मामला था इलहाबाद हाई कोट में इसी तरह काई कि आची का लखनों में भी लगा हुआ है अब वो भी आची का खारिज हो जाएगी इसी के साथ दो और मामले हैं जिनकी सुनुआई अब जुलाई में होनी है 12 जुलाई और 24 जुलाई तो वो तो परिक्षा के बाद होनी है उसका परिक्षा पर कोई भी प्रिभाव नहीं पड़ेगा तो आप लोग बिल्कूर टटकर त्यारी करिए 19 जुन को ही लेकपाल की मुख परिक्षा होगी बात करें ये पर ट्रिबलसीक से जारी होने वाले रिजल्ट्स की तो जून महिने में दोस्तों जानकारी प्राप्त हो रही है कि जेई 2016 का रिजल्ट आने वाला है 37 जुनियर असस्टेंट और कंप्यूटर ऑपरेटर ये दो फरतिया हैं इनके भी रिजल्ट आने के पूरे-पूरे चांसेस हैं एक और जेई की भरति भी दोस्तों आने जा रही है जेई 2022 और इसका विग्यापन जुलाई में आने की जानकारी मिल रही है 37 जुलाई में पेट 2022 का भी विग्यापन जारी होगा और पेट 2022 की परिक्षा 18 सेतंबर को होनी है कोश और प्राणी भरतियां जो फसी हुई है यूपिट्र पलसी की इसको लेकर भरति लगाता धरना पदर्शन कर रहे है इको गार्डन में भी धरना हो रहा है यूपिट्र पलसी पर भी लगाता भरति जा रहे है और वो मां कर रहे हैं कि उनके भरतियों को जल से जल क्लिर किया जाएए उनका रिजड़ जारी किया जाए और चैन्क तंब भरतियों को नूपनी दी जाएज़े जैसे ही कोई और नई अपडेट निकलेगी यूपिर्ट्र से सूचना दिया जाएगा बात करते हैं सेटेट की, CBAC ने दोस्तों सेटेट 2021 का रिजल्ट रिवाइज कर दिया है, आप यहाँ पर क्लिक करके अपना रिजल्ट देख सकती हैं, तो रिजल्ट इसका पहले ही आया था, लेकिन रिजल्ट में थोड़ा सा अपडेशन हुआ है, तो आप लोग दोस्तों ए एक बार फिर से अपना रिजल्ट चेक कर लेजिए, अभी तक इतनी जानकारी हमें प्राप्त हुई है, इसमें अभ्यरतियों के एक से दो नंबर बढ़ी हैं, और कुछ अभ्यरतियों का रिजल्ट सेम है, उसमें कोई बदलाव नहीं हुआ है, तो जिन अभ्यरतियों का र यूपी के बजट से कल दोस्तों यूपी का बजट आया और दावे तो बड़े-बड़े किये जा रहे हैं कि युवाओं को ये मिला युवाओं को वो मिला लेकिन सरकारी नौकरी के नाम पर बजट में कुछ भी नहीं है युवाओं को टैबलेट और स्मार्ट फोन देने के ये पंदर सव करोड रुपए खर्च किये जाएंगे ये सारे चीत दों ठीक हैं लेकिन रोजगार कहां पर है सरकारी नौकरियां कहां पर है रोजगार ही रोजगार दिये ऐसी हेडलाइन इस पेपर में आप देख सकते हैं तो यहां पर दोस्तों सो रोजगार रोजगार क बातें लगातार चल रही हैं लेकिन जो سरकारी नोकरियों की बात हैं चाहें वो प्राथमिक शिक्षक भरती हो टीजटी पिजटी एल्टी ग्रेट समेच जो दूसरी शिक्षक भरतीamous या जो दूसरी चापा जा रहा है और वाहवाई बटोरी जा रही है TGT और LTE grade में इंटर्यू कब के समाप्त हो गए हैं इंटर्यू के बिना ही पिछली भरतियां कराई गई हैं इसमें ये भी लिखा गया है कि 40402 सिक्षकों का चैन माद में सिक्षा विभाग में हुआ तो ये भरति तो पहले ही कम्प्रीट हो चुकी है जो पुरानी भरतियां है TGT, Sola, 216 के पहले वाली LTE grade जो भरति आए थी 10,000, 760 पदों पर और राजकी इंटरकॉलोजियों में प्रवक्ताओं की भरति इन सब को जोड़कर ये आकड़ा है 40,4002 ये भरतियां कपकी हो चुकी है नए जो पद स्रजित हुए हैं वो है 7540 और इन ही पर नई भरतियां देखने को मिलेगी 2022 का विग्यापन जून महिने में ही आने जा रहा है 5-6,000 पर इसमें होने वाले हैं बाकी जो बड़े-बड़े दावे किये जा रही हैं वो भरतियां पुरानी हैं पुरानी भरतियों को ही बार-बार दोहराया जा रहा है उच्छ सिक्षा विभाग में भी यहां पर दावे किये गए हैं कुछ सिक्षा विभाग में गुडवत्ता के लिए अच्छे फैसले लिये जाएंगे काउलेजों में स्मार्ट क्लासेस की विवस्ता होगी कि चार राजकी और दोवी पर से चास अंस्तान को मॉडल आइटी आई के रूप में विक्सित किया जाएगा सारी चीज़ा हैं लेकिन नई भरति को लेकर कुछ भी नहीं है और प्रात्मिक शुक्षक भरति का भी अभी कुछ भी आता पता नहीं है इस साल प्रात्मिक भरत लेट वीडियो को लाइक और शियर कर दिजिएगा चैनल को सब्सक्राइब करके बला इकन दबा लिजिए ताक कि आपको इसे तरह कि सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इनफॉर्मेशन मिलती रहे थैंक्स वर वाशिंग